नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त CA Deepak Singh S Vivekanand competition centre के प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। पिछला जो हमने वीडियो देखा था उसमें हमने अकाउंटिंग सब्जेक्ट का जो सिलेबस फाइंड आउट किया था उसके बारे में हमने विश्लेषण किया था। आज के वीडियो में हम विद्युत वितरण जो विभाग है, विद्युत वितरण RSEB विभाग है, उसमें जो junior accountant पद है, अकाउंट ऑफिसर पद है, उसके Cost Accounting के सब्जेक्ट के कंटेंट को स्टडी करेंगे। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि सिलेबस तो प्रेस्क्राइब्ड है नहीं, बट सब्जेक्ट के नाम दे रखे हैं कि Cost Accounting है, एडवांस Cost Accounting है, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग है। तो Cost Accounting में आपको क्या-क्या पढ़ना है उसके बारे में मैं एक ब्रीफ आइडिया आपको दे रहा हूं कि सबसे पहले आपको Cost Accounting में बेसिक कॉन्सेप्ट्स की पूरी नॉलेज होनी चाहिए, आधारभूत मान्यताओं की। का सर इसमें क्या आता है, तो आधारभूत मान्यताओं में आपको Cost Accounting में प्रयोग होने वाली महत्वपूर्ण शब्दावलियों की, परिभाषाओं की पूरी जानकारी होनी चाहिए। जैसे कॉस्ट क्या होता है, कॉस्टिंग क्या होता है, Cost Accounting क्या होता है, कॉस्ट अकाउंटेंसी क्या होता है, कॉस्टिंग के मेथड क्या होते हैं, कॉस्टिंग की टेक्निक क्या होती है, कॉस्ट कंट्रोल क्या होता है, कॉस्ट रिडक्शन क्या होता है, Cost Accounting और मैनेजमेंट अकाउंटिंग में क्या अंतर होता है, कॉस्ट सेंटर क्या होता है, कॉस्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, डिफरेंट टाइप ऑफ कॉस्ट जैसे sunk cost, opportunity cost, notional cost, imputed cost, out of pocket cost, ये क्या होती है, ये आपको पहले चैप्टर में देखने को मिलेगा। देन जो दूसरा चैप्टर है जिसका नाम है सामग्री, मटेरियल। मटेरियल में आप लोगों को डिटेल नॉलेज होनी चाहिए डिफरेंट टाइप के स्टॉक लेवल की, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी की, एबीसी एनालिसिस की, जो डिफरेंट टाइप के जो डॉक्यूमेंट्स मटेरियल चैप्टर में यूज होते हैं उन सब की आपको नॉलेज होनी चाहिए। देन थर्ड जो चैप्टर आप लेंगे काम में उसका नाम है लेबर। लेबर जो चैप्टर है उसमें आपको लेबर टर्नओवर के बारे में पूरी नॉलेज, लेबर टर्नओवर के मेथड्स के बारे में पूरी नॉलेज। वैसे स्टूडेंट्स के मेरे से क्वेश्चंस रहते हैं कि सर लेबर में वेजेस ज्ञात करने के कौन-कौन से फार्मूले आएंगे, तो जनरली लोग बाग केवल हॉल से और रोवन प्लान तक ही पढ़ करके कोर्स ओवर कर देते हैं। बट मेरी आप लोगों को ये सलाह है कि चूंकि आप लोगों के पास में समय है तो आप बाकी के मेथड्स भी याद कीजिए। वैसे आने के चांसेस इनमें कम है, बट यदि क्वेश्चन आ गया तो आप ही एक ऐसे इकलौते स्टूडेंट होंगे, कुछ छात्रों में से आप ही ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको ये बचे हुए फार्मूले याद होंगे। तो बाकी के बचे हुए सारे फार्मूले भी आपको पता होने चाहिए लेबर के अंदर, ठीक है। देन नेक्स्ट जो चैप्टर है जिसका नाम है ओवरहेड। ओवरहेड के अंदर आपको ओवरहेड के बांटने के डिफरेंट मेथड का पूरा ज्ञान होना चाहिए और उनसे रिलेटेड एमसीक्यूज क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं उनकी पूरी नॉलेज होनी चाहिए।
देन मैं सीधा लेके जो जा रहा हूं वो चैप्टर है marginal costing. Marginal costing cost accounting जो सब्जेक्ट है उसके अंदर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर आप लोग कह सकते हैं, क्योंकि इसमें प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस आने की संभावना पूरी पूरी रहती है। और पिछले बार के जो junior accountant का पेपर हुआ था 21 जुलाई 2018 को, उसमें से उसमें भी बच्चों के ओपिनियन के अकॉर्डिंग मेमोरी बेस जो बच्चों ने मुझे बताया है उसमें ये बताया कि मार्जिनल कॉस्टिंग में से क्वेश्चंस आए थे। तो इसकी डिटेल नॉलेज आपको, इसके डिफरेंट फार्मूलों की नॉलेज, पीवी रेशो क्या है, break even, margin of safety, तो इनकी नॉलेज आपको पूरी अच्छी तरह से होनी चाहिए। Then standard costing, standard costing में स्टूडेंट्स के क्वेश्चन रहते हैं कि सर इसमें क्या पढ़े, तो सारे वेरिएंसेस पढ़िए आप, cost variance as well as sales variance, सारे वेरिएंसेस को स्टडी कीजिए। कॉस्ट वेरिएंस में मटेरियल है, लेबर है, वेरिएबल ओवरहेड है, फिक्स्ड ओवरहेड वेरिएंस, सभी की स्टडी आपको करनी चाहिए। Then budget and budgetary control, budget and budgetary control के अंदर डिफरेंट टाइप के बजट्स क्या क्या होते हैं, classification on the basis of function और वेरिएबिलिटी, ये सब आपको पता होना चाहिए। तो बजट चैप्टर भी अच्छा है। मेन मेन जो चैप्टर आपके कवर हो सकते हैं वो मैंने बताए हैं, लेकिन आपको इनके अलावा भी एक ब्रीफ नॉलेज होनी चाहिए प्रोसेस कॉस्टिंग की, प्रक्रिया लागत विधि, ऑपरेटिंग कॉस्टिंग, परिचालन लागत विधि, joint product and by product, संयुक्त उत्पाद और सह उत्पाद, देन कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग। अब कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग कहाँ प्रयोग ली जाती है इसके बारे में भी आपको पूरा पता होना चाहिए और इसके डिटेल जो अंदर के फार्मूले उनका ज्ञान। Then job costing, batch costing, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें तो थोड़ा बहुत ज्ञान integrated and non integrated system, then process costing में इक्विवेलेंट यूनिट्स के बारे में अच्छी खासी नॉलेज, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग, तो इन सब के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। अब इनमें आपको जो तैयारी करनी है वो ऐसे क्वेश्चंस की तैयारी करनी है जिन पर एमसीक्यूज क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो मैं ये नहीं कहता कि आप बड़े बड़े क्वेश्चंस कीजिए जो कि बीकॉम सेकेंड ईयर और सीए इंटरमीडिएट में आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन आपके पास में इनके कॉन्सेप्ट की नॉलेज होनी चाहिए जिनमें से Multiple choice question, objective type question, ABCD वाले क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो उनकी स्टडी आपको करनी पड़ेगी। ध्यान दीजिए, Cost Accounting एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन पिछले कई वर्षों से नहीं हुए हैं, तो एग्जामिनर के लिए ये सब्जेक्ट एक अच्छा टारगेट है, क्योंकि एग्जामिनर उन्हीं सब्जेक्ट्स को में से क्वेश्चन बनाना पसंद करता है जिनके अंदर कोई मतभेद, कोई आ, मतलब जिसे कहते हैं कोई आर्ग्यूमेंट करने वाला ना हो, मतलब जो सही है वो सही है और जो गलत है वो गलत है। और दूसरा क्या कि इनमें से जो क्वेश्चंस बनाए जाते हैं उनको वही स्टूडेंट कर सकता है जिसने इन डेप्थ अच्छी खासी स्टडी इसके बारे में की हो और काफ़ी टाइम दिया हो Cost Accounting में। अदरवाइज जिस स्टूडेंट ने ये बहुत पहले पढ़ी है और अभी उसने रिसेंटली इसको देखा नहीं है, तो उसके लिए तो कंट्रीब्यूशन निकालना भी एक बहुत बड़ा भारी टास्क होगा, भारी काम होगा। तो मैं सभी स्टूडेंट जो कि JVVNL JUNIORACCOUNTANT और अकाउंट ऑफिसर की तैयारी कर रहे हैं उनको यही सलाह दूंगा कि Cost Accounting एक बहुत ही बढ़िया सब्जेक्ट है जो कि आपके सिलेक्शन और रिजेक्शन को डिसाइड करता है, क्योंकि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आ, सभी स्टूडेंट के अच्छा प्रिपेयर नहीं हो पाता और इसमें से क्वेश्चंस काफ़ी अच्छी मात्रा में पूछे गए हैं पास्ट ट्रैक को देखते हुए। तो आपको इसकी अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि ये देखा गया है कि अकाउंट्स की तैयारी स्टूडेंट बहुत अच्छी कर लेते हैं और अकाउंट्स होता भी क्या है कि इलेवेंथ भी पढ़ता है, ट्वेल्थ भी पढ़ता है और बीकॉम में लगातार पढ़ता है, लेकिन जो Cost Accounting है वो इलेवेंथ ट्वेल्थ में नहीं आती है, सीधी आप लोगों को बीकॉम सेकेंड ईयर में ही देखने को मिलती है, या फिर कोई एमकॉम कर रहा है तो उसको देखने को मिल जाए तो बात अलग है। बट यदि कोई स्टूडेंट इसको लूज छोड़ देता है तो वह कहीं ना कहीं अपने सिलेक्शन के प्रति कॉम्प्रोमाइज़ करता है। तो सभी स्टूडेंट को मेरी जो वार्म सलाह, एक फ्रेंड सलाह जिसे बोल सकते हैं, मित्रवत सलाह बोल सकते हैं कि इस सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करें ताकि आप उन सब स्टूडेंट से ऊपर पहुंच जाए जो कि इस कंपटीशन में आप लोगों के साथ में तैयारी कर रहे हैं। Thank you very much. अगले वीडियो में मिलेंगे कुछ नए टॉपिक्स के साथ। Okay, bye.